नमो नमः छात्रा, आज हम आपकी पाठ्यपुस्तक का जो पञ्चदश पाठ है, पंद्रहवां पाठ है, जिसका नाम है मातुल चंद्र। इस पाठ को हमने पिछली वीडियो में पढ़ लिया था और आज हम इसका जो अभ्यास कार्य है, इसके पाठ्यपुस्तक के जो अभ्यास प्रश्न हैं उन्हें सॉल्व करेंगे, उन्हें देखेंगे। तो आइए शुरू करते हैं अभ्यास कार्य पञ्चदश पाठ का। इसका प्रथम प्रश्न है, बाल गीतम साभिनयम सस्वरम गायत। यानी ये जो बाल गीत है कि कुत आगच्छसि मातुल चंद्र, इस तरह का जो बाल गीत है, इसको हमें साभिनयम यानी अभिनय के साथ, एक्टिंग के साथ में और स्वर के साथ में गाना है। तो इसे विद्यार्थी स्वयं अभिनय करके गाएं, स्वयं प्रयास करें कि किस प्रकार से आप इसको एक्ट के साथ में, गतिविधि के साथ में प्रदर्शित कर सकते हैं। द्वितीय प्रश्न है, पद्यांशान योजयत। इसमें हमें मैच करना है, योजन करना है सही अंश का सामने, तो हमने कर दिया है। पाठ के गीत के आधार पर करना था इसे हमें। मातुल किरसी कथम ना स्नेहम, ये इसके साथ आएगा। तारक खचितम सित परिधानम, ये इसके साथ। और त्वरिता में ही माम श्रावय गीतिम, अतिशय विस्तृत नीलाकाशः धवलम तव चंद्रिका वितानम। तो ये हमने गीत के आधार पर मैच कर दिया, पूरा हो गया है हमारा प्रश्न दो। और प्रश्न संख्या तीन की ओर बढ़ते हैं। पद्यांशेषु रिक्त स्थानानि पूरयत। इसमें हमें ये जो भी पद्यांश है इनमें रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी थी, तो इसे भी हमने पाठ के आधार पर ही करना है। पुस्तक को देख करके। प्रिय मातुल वर्धय में प्रीतिम, प्रिय मातुल मेरी प्रीति को बढ़ाओ, मेरे प्रेम को, स्नेह को बढ़ाइए। कथम प्रयास्यति मातुल चंद्र, नैव दृश्यते क्वचित अवकाश, कहीं भी अवकाश हमको दिखाई नहीं देता है। मह्यम दास्यसि मातुल चंद्र, ये जो जो चंद्रमा के जो कपड़े थे, धवल वितान थे, चंद्रिका वितान, उसको बच्चा मांग रहा है कि मह्यम दास्यसि मातुल चंद्र। और कथम आयासी न भो मम गेहम, क्या मेरे घर नहीं आओगे। इस प्रकार प्रश्न संख्या तीन भी हमने पूर्ण कर लिया है। चतुर्थ प्रश्न है, प्रश्नानाम उत्तराणि लिखत। इसमें हमें प्रश्नों के उत्तर लिखने हैं। अस्मिन पाठे कः मातुलः, इस पाठ में मातुल कौन है। हमने जो पाठ पढ़ा है इसमें माँ मामा किसको कह रहा है बच्चा, चंद्रमा को कह रहा है। तो अस्मिन पाठे चंद्रः मातुलः, इस पाठ में मातुल कौन है, मामा कौन है, चंद्रः। नीलाकाशः कीदृशः अस्ति, नीला आकाश कैसा है। नीलाकाशः अतिशय विस्तृतः, बहुत ज़्यादा विस्तृत है, फैला हुआ है, बहुत बड़ा है। और मातुल चंद्र किमना किरति, मातुल चंद्र क्या नहीं देता है, क्या नहीं फैलाता है। तो वो कहता है ना, स्नेह क्यों नहीं करते हो मुझे, तो मातुल चंद्र स्नेहम ना किरति, किरसी कथम ना स्नेहम लिखा था ना, मातुल चंद्र स्नेहम ना किरति। अगला प्रश्न, किम श्रावयितुम शिशुः चंद्रम कथयति, बच्चा चंद्रमा को क्या सुनाने के लिए कहता है। तो कहता है ना बच्चा कि त्वरितम ही माम श्रावय गीतिम, तो गीतिम श्रावयितुम शिशुः चंद्रम कथयति। गीतिम यानी गाना सुनाने के लिए जो शिशु है वो चंद्रमा को कहता है।
और चंद्रस्य सित परिधानम कथम अस्ति, चंद्रमा के जो सित परिधान है, जो वाइट कपड़े हैं, उसके सफ़ेद कपड़े हैं, वो कैसे हैं? तो हमने क्या पढ़ा था कि वो तारों से जड़े हुए हैं। तो चंद्रस्य सित परिधानम तारक खचितम अस्ति, चंद्रमा के जो सफ़ेद कपड़े हैं वो तारों से जड़े हुए हैं। तो प्रश्न संख्या चार हमारा यहाँ पूर्ण होता है। पंचम प्रश्न है, उदाहरण अनुसारम निम्नलिखितानि, निम्नलिखित पदानि संबोधने परिवर्तयत। ये बड़ा मुख्य प्रश्न है, आप ध्यान से करें और समझें और सीखें इसको। देखिए, कुछ शब्द जो है ना अलग अलग होते हैं, कोई अकारांत, कोई आकारांत, कोई उकारांत, कोई इकारांत या ईकारांत, या कुछ शब्द पुल्लिंग, कुछ स्त्रीलिंग, कुछ नपुंसकलिंग। तो किस शब्द को संबोधन में हम कैसे बोलेंगे वो यहाँ दिखाया गया है। संबोधन का मतलब जैसे सीता है तो उसका आवाज़ लगाते हुए हम क्या बोलते हैं, सीते, गीता को गीते। तो इस प्रकार के जो संबोधन वाले रूप हैं वो हम यहाँ देखते हैं। जैसे चंद्र होता है तो संबोधन में क्या बनेगा इसमें, विसर्ग हटके चंद्र। शिष्य का शिष्य, गोपाल का गोपाल का गोपाल। तो यहाँ विसर्ग हटे हैं अकारांत पुल्लिंग शब्द में। अब आकारांत स्त्रीलिंग शब्द आ गया, बालिका का बालिके, प्रियंवदा का प्रियंवदे, लता का लते। इसके उपरांत ये अकारांत नपुंसकलिंग शब्द, फलम का फल, मित्रम का मित्र, पुस्तकम का पुस्तक। और फिर आता है इकारांत पुल्लिंग शब्द, रवि का रवे, मुनि का मुने, कवि का कवि। ये परिवर्तन हुआ। और उकारांत पुल्लिंग शब्द, साधु का साधो, भानु का भानो, पशु का पशो। और ईकारांत स्त्रीलिंग शब्द, नदी का नदी, देवी का देवी, मानिनी का मानिनी। तो इस प्रकार ये जो परिवर्तन हुए हैं वो हमने यहाँ संबोधन में कर दिए हैं। यहाँ पे अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। षष्ठ जो प्रश्न है, छठा जो प्रश्न है वो क्या है, मंजूषातः उपयुक्तानाम अव्यय पदानाम प्रयोगेन रिक्त स्थानानि पूरयत। मंजूषा से उपयुक्त अव्यय पद को लेना है हमें यहाँ से और रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है। सबसे पहले इन अव्ययों के अर्थों को देखते हैं। अव्यय शब्द वो शब्द है जिनका अपने अलावा कभी रूप नहीं बनता, जो कभी परिवर्तित नहीं होते, किसी भी लिंग विभक्ति वचन में जिनमें परिवर्तन नहीं होता। कुतः का मतलब होता है कहाँ से, कदा का मतलब कब, कुत्र का मतलब कहाँ, कथम का मतलब किस प्रकार या कैसे, और किम का मतलब होता है क्या। तो पहला है जगन्नाथपुरी कहाँ है, तुम पुरी कब जाओगे यानी कदा, गंगा नदी कुतः प्रवहति, गंगा नदी कहाँ से बहती है, तव स्वास्थ्यम कथम अस्ति, तुम्हारा स्वास्थ्य कैसा है, और वर्षा काले मयूरा किम कुर्वन्ति, वर्षा के समय मोर क्या करते हैं। ये प्रश्न हमारा पूर्ण हुआ। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। तत्सम शब्दान लिखत, इसमें हमें तत्सम शब्द लिखने हैं, जैसे तद्भव शब्द जो दिए गए हैं मामा, मोर, तारा वगैरह, इनका जो संस्कृत शब्द होता है किससे ये बने हुए हैं वो शब्द हमें लिखने हैं तत्सम। तो मामा का होगा मातुलः, मोर का मयूरः, तारा का तारकम, और कोयल का कोकिलः और कबूतर का कपोतः। इस प्रकार ये जो प्रश्न संख्या हमारा सात है, अंतिम प्रश्न ये भी पूर्ण होता है। इसके साथ ही जो हमारा अभ्यास कार्य है पञ्चदश पाठ का और पूरी पुस्तक का वो यहाँ समाप्त होता है। आशा है आपको समझ में आया होगा। और किसी प्रश्न में किसी उत्तर में कोई शंका हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ सकते हैं। और अभ्यास कार्य आपको कैसा लगा कमेंट करके अवश्य बताएँ। धन्यवाद।